हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सब लोगों का study 5.6 में। आज मैं आप सब लोगों को खाली स्थान भरना सिखाएंगे। तो ये देखिए है आपका bhinn ka Guna. जिन लोगों को bhinn ka Guna आता होगा बड़े ही आसानी से इस प्रश्न को सॉल्व कर लेंगे। प्रश्न है आपका, देखिए पाँच बटे दो गुणे एक बटे तीन बराबर होना चाहिए क्या, यहाँ पर डैश डैश गुणे पाँच बटे दो के। तो यहाँ पर आप कौन सी संख्या लिखें कि ये दोनों क्या हो जाएं, बराबर हो जाएं। बराबर का चिन्ह बीच में लिखा हुआ है तो इसका मतलब क्या है, अगर हम पाँच बटे दो गुणे एक बटे तीन जितना करें उतना ही हम यहाँ पर जो चीज़ लिखेंगे उसका गुणा इसमें करें तो हमारा वही चीज़ आना चाहिए। तो जिन लोगों के पास देखिए एक्स्ट्रा माइंड होगा तो बड़ी आसानी से इसको सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पर क्या चीज़ भराएगा, तो यहाँ पर अगर हम एक बटे तीन भर दें, यहाँ पर देखिएगा एक बटे तीन भर दें तो यह दोनों क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। कैसे, पाँच का गुणा एक में करेंगे कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। दो का गुणा तीन में करेंगे दो तीन कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। यहाँ पर पाँच बटे छः गया, बराबर का चिन्ह लगा हुआ है तो बराबर लगाएंगे। एक का गुणा पाँच में करेंगे तो एक पंचे कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तीन का गुणा दो में करेंगे तीन दूना छः हो जाएगा। यहाँ पर भी पाँच बटे छः है, यहाँ पर भी पाँच बटे छः है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। एक प्रश्न और आपको दिखाता हूँ तो आप लोग करिएगा। यह आपका दूसरा सवाल है, देखिए पंद्रह बटे सात गुणे अठारह बटे तीन बराबर होना चाहिए किसके, अठारह बटे तीन गुणे डैश डैश। तो यहाँ पर क्या चीज़ भराएगा वही आपको दिमाग से सोचना है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि पंद्रह बटे सात गुणे अठारह बटे तीन है, तो यहाँ पर अठारह बटे तीन है, यहाँ पर भी क्या अठारह बटे तीन लिखा हुआ है। अगर हम इसमें पंद्रह बटे सात यहाँ पर लिख दें तो जो चीज़ हम गुणा करेंगे यहाँ आएगा, वही चीज़ गुणा करेंगे तो यहाँ पर भी आएगा। तो यहाँ पर आपका कितना भराएगा, ये जो पंद्रह बटे सात है यही चीज़ यहाँ पर भी हम लिख सकते हैं पंद्रह बटे सात। तो यहाँ पर पंद्रह बटे सात गुणे अठारह बटे तीन है, वही चीज़ क्या पहले अठारह बटे तीन गुणे बाद में पंद्रह बटे सात लिखा हुआ है, यानी ये अगर दोनों गुणा करेंगे तो इसके क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। तो आपका आंसर क्या है, सही है। एक प्रश्न और आपको कराता हूँ, ध्यान से समझिएगा। ये आपका तीसरा प्रश्न है, चौदह सही एक बटे दो गुणे क्या है, जीरो है। तो यहाँ पर बराबर में क्या आना चाहिए, यानी किस संख्या यहाँ पर लिख दें कि ये दोनों आपस में क्या बराबर हो जाएं। तो अगर आप चौदह गुणे एक बटे दो का गुणा जीरो में करोगे तो इसका मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर आप अगर जीरो लिख देंगे तो जीरो बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ध्यान से समझिएगा, चौदह सही एक बटे दो है गुणे जीरो है, तो जीरो से किसी भी संख्या में गुणा करेंगे उसका मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आप जीरो लिख देंगे तो जीरो बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। आपका आंसर सही हो जाएगा।
अब चौथा सवाल है देखिए, दो सही एक बटे तीन गुणे क्या है, डैश डैश बराबर क्या है, जीरो है। तो यहाँ के बराबर के इस साइड में जीरो है, तो आप यहाँ पर किस संख्या से गुणा करें कि इसका भी मान पूरा जीरो हो जाए। तो अगर आप यहाँ पर जीरो से गुणा कर देंगे तो इनका मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो जीरो बराबर क्या हो जाएगा, जीरो। तो आपका आंसर क्या है, बिल्कुल सही है। तो इस तरह से खाली स्थान भरा जाता है। आई होप आप सभी लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।